Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने उत्तर प्रदेश बोर्ड का अध्ययन शुरू कर दिया है और उत्तर प्रदेश बोर्ड के अंतर्गत हम लोग बात कर रहे हैं कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान की। कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, हमने भूगोल कंप्लीट कर लिया है और इतिहास विषय शुरू किया है। इतिहास के अंतर्गत हमने हमारा पहला पाठ जो है वो कंप्लीट कर लिया है। पहले पाठ का नाम है European Shaktiyon Ka Bharat Mein Aagman। जब पूरे पाठ का अध्ययन कंप्लीट हो चुका है तो हम लोग आ जाते हैं उसके सॉल्यूशन पर। अब बात करते हैं इसके जो जो हर एक चैप्टर के पीछे जो उत्तर प्रश्न दिए गए उनके उत्तर की जांच करते हैं। आइए एक एक करके सारे क्वेश्चंस के उत्तर समझते हैं और इस सेशन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो देखना है तो आप चाह सकते आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जा सकते हैं, जहां पर magnet brains hindi में आपको सारे up board के वीडियो मिल जाएंगे। आप चाहे तो हमारे इन वीडियो को हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर भी देख सकते हैं। आइए एक एक करके जो है प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। हमारा पहला ही प्रश्न है, ये एमसीक्यू है, ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, जिसमें आपको एक प्रश्न दिया जाएगा और उसके ऑप्शन चार दिए जाएंगे। आप चाहे तो इस प्रश्न का उत्तर अपने ऑप्शंस में भी लिख सकते हैं, आप चाहे तो मैं ज्वाइन कर सकते हैं। पहला प्रश्न है आपका, अमेरिका की खोज किसने की? अमेरिका जो है, जिसको हम लोग नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप या नॉर्थ अमेरिका के नाम से जानते हैं, या अमेरिका यूएसए भी बोल सकते हैं, अमेरिका की खोज सबसे पहले किसने की? देखिए, एक व्यक्ति था जो शुरुआत में इंडिया की खोज करने के लिए निकला था, उस व्यक्ति का नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस। ये कोलंबस साहब सन 1493 में, चौदह सौ तिरानवे में शुरुआत में स्पेन से निकले थे। स्पेन के व्यक्ति थे, स्पेन से ये भारत की खोज के लिए निकले थे क्योंकि लगातार भारत के लिए नए समुद्री मार्ग की तलाश जारी थी। इस तलाश में कोलंबस पहुंच गए अमेरिका के द्वीपों में, कैरेबियन सागर के द्वीपों में, जहां जाकर उसे लगा कि ये तो इंडिया है। तो उसने शुरुआत में उसको इंडीज ही, इंडिया ही कहा, लेकिन बाद में जब पता चला कि वो इंडिया नहीं था तो उसे वेस्ट इंडीज़ का नाम दिया गया। ऐसा कहानियों में लिखा गया, ऐसी सारी बातें कही जाती है। और वही व्यक्ति था जिसने अमेरिका की खोज की थी। तो फिर भारत की किसने की थी? भारत की खोज की भी बात करेंगे हम लोग। तो इसका राइट आंसर क्या है? क्रिस्टोफर कोलंबस साहब थे जिनने अमेरिका की खोज की थी। तो अमेरिका की खोज करने वाला कोलंबस, इसका राइट आंसर क्या हो गया? कोलंबस। अब ये भी देख लेते हैं, जो अलग नाम दिए गए ख, ग और घ, ये नाम ऐसे ही दे दिए कि किसी काम के भी है। मैं आपको बता दूं, ये हॉकिंस जो है, ये कैप्टन हॉकिंस है, जो सन 1608 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में आए थे और भारत में ब्रिटेन के पहले राजदूत थे जो इंडिया आए थे। वास्को डी गामा कौन है? वास्को डी गामा साहब चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज की इन्होंने, भारत की समुद्री मार्ग की खोज की थी।
मार्ग की खोज की। और ये कहाँ से आए थे? ये पुर्तगाल से आए थे। हो सकता है इतनी सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी हो। सर थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आए थे, ये भी जहांगीर के दरबार दूसरे राजदूत थे, ये जहांगीर के दरबार में आने वाले दूसरे राजदूत थे। ये वही व्यक्ति हैं दोस्तों जिन्होंने जहांगीर की शानो शौकत देख करके जहांगीर साहब को एक बग्घी, बग्घी देखिए ना अपने घोड़ी वाली, ये बग्घी जो बहुत सुंदर बग्घी इन्होंने गिफ्ट की थी। किनने? सर थॉमस रो ने। आइए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक दो की कि भारत में सर्वप्रथम कौन सा यूरोपियन व्यापारी भारत आया था। सबसे पहले इन देशों में से कौन सा यूरोपियन देश का व्यापारी भारत आया था? क्या अंग्रेज व्यापारी सबसे पहले भारत आया था? तो अंग्रेज सबसे पहले भारत में आए थे सन 1600 ईस्वी में। 1600 ईस्वी में अंग्रेज सबसे पहले भारत आए थे। पुर्तगाली सबसे पहले भारत में आए थे चौदह में। सबसे पहले इन्होंने कदम ही कब रखा था? चौदह ईस्वी में रखा था। फ्रांसीसी की बात करें तो सोलह ईस्वी में फ्रांसीसी भारत आए थे। और अगर डच की बात करें तो 1602 ईस्वी में भारत आए थे कौन? डच। अब आप खुद बता दीजिए इन चारों सन को देख करके जो क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में सबसे पहले कौन सा यूरोपियन व्यापारी आया, तो, तो आप खुद बता सकते हैं कि सर सबसे कम सन लग रहा है ये पुर्तगालियों का जो चौदह में भारत आया था। और पुर्तगाली नाविक का नाम वही है जो मैंने अभी आपको बताया था, अभी वास्को डी गामा का नाम मैंने बताया था। भारत के पश्चिमी तट के कालीकट बंदरगाह जो कि केरल में पड़ता है, वहां पर ये आए थे शुरुआत में। इन्होंने सबसे पहले समुद्री मार्ग की खोज की थी जो दक्षिण अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से होता हुआ भारत के कालीकट तक का रास्ता था, और इस तरह उन्होंने रास्ते की खोज कर ली थी। बहुत पुरानी खोज है दोस्तों। तो ये क्या राइट राइट आंसर क्या होगा? पुर्तगाली ही उसका सही उत्तर है। किस यंत्र के आविष्कार से लंबी समुद्री यात्राएं आसान हो गई? देखो समुद्र में आपको दूर दूर तक कोई चीज दिखती नहीं है, तो समुद्र में पूरा समुद्र ऐसा भरा हुआ दिखता है तो आप डायरेक्शन समझना मुश्किल हो जाता है किधर जा रहे हो। लेकिन अगर आपके पास में ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट है, ऐसा कोई यंत्र है जिससे आपको दिशा दिख जाती हो, तो बहुत आसान होता है आपको डायरेक्शन देखना कि कौन सी दिशा में जाए। इसलिए समुद्री समुद्र में यात्रा करने वाले लोगों के पास वो यंत्र होना बहुत ज़रूरी है और इसका आविष्कार हो गया था, इसलिए इस यंत्र का नाम भी मैं बता देता हूँ आपको। इस यंत्र को हम लोग कंपास कहते हैं, दिशा सूचक कहते हैं। लेकिन ये शब्द से काम नहीं चलेगा और न ही दिशा सूचक से काम चलेगा, क्योंकि किताब में दिश शब्द का इस्तेमाल किया गया है, उसके लिए वो शब्द बहुत ज़रूरी है। इसे हम कंपास भी कहते हैं, सुई भी कहते हैं, दिशा सूचक भी कहते हैं, लेकिन इसका जो नाम हमारी किताब में मिलता है और जो नाम इसका सटीक नाम है उस यंत्र का, उसका नाम है कुतुबनुमा। क्या नाम है?
कुतुबनुमा, ये जो जो चीज थी कुतुबनुमा, ये कुतुबनुमा ही था जिसकी खोज हुई थी और इसकी वजह से इन्होंने इसने डायरेक्शन देखना शुरू कर दी थी। ये ऐसा कुछ होता है जिसमें चार दिशाएं होती हैं और यहाँ नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट ऐसा कुछ रहता है। इसमें घड़ी की सुइयां जो है वो घूमती रहती है। जो सी दिशा देखनी है आपको वो दिशा आप आसानी से देख सकते हैं, ताकि आप सही दिशा में सफर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे इससे पता चल जाता है। तो वो घूमते हुए चला गया और भारत तक पहुंच गया। मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? प्रथम अंग्रेज भारत में मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में 1608 ईस्वी में आया था। उसका नाम था कैप्टन हॉकिंस। नाम क्या था उसका? Captain Hawkins. कैप्टन हॉकिंस, ये सही तरीके से लिख देता हूं मैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो कैप्टन हॉकिंस जो साहब थे वो पहले व्यक्ति थे जो भारत में आए थे, जहांगीर के दरबार में आए थे। उस समय देश में जहांगीर का शासन चल रहा था। जहांगीर के बाद फिर शाहजहां आया और शाहजहां के बाद फिर अकबर आया। तो बात करें जहांगीर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? कैप्टन हॉकिंस था। इसके जहाज का नाम भी याद रखना दोस्तों, ये जिस जहाज पर आया था उसका नाम था हेक्टर नाम का जहाज था वो, हेक्टर, हेक्टर नाम का जहाज लेके आया था। हो सकता है भाई जहाज के बारे में कोई क्वेश्चन पूछ ले, तो वो जहाज कौन सा लेके आया था? हेक्टर नाम का जहाज लेकर आया था कैप्टन हॉकिंस, ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं तो कौन सा राइट आंसर क्या है? कैप्टन हॉकिंस। चाहे तो आप ये लिख सकते हैं कि 1608 में भारत आया था जहांगीर के दरबार में, ये राइट आंसर हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लघु उत्तरीय क्वेश्चन, भारत और यूरोप के मध्य होने वाले व्यापारिक मार्गों के बारे में वर्णन करें। भारत और और यूरोप के बीच में जो व्यापारिक मार्ग हुआ करते थे उनके बारे में वर्णन करें। तो क्या वर्णन किया जाए इसकी बात, इसको करने के लिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा एक डायग्राम बना के बता दूं आपको, तो ज़्यादा इजी हो जाएगा। अगर आप मैप को ढंग से देखोगे तो शायद आपको ये अफ्रीका जैसा लगे, और फिर यहाँ पर आपका इंडिया लगेगा, और इंडिया के साथ साथ ये पूरा एरिया ऐसा कुछ था, बाकी एरिया इंडिया के ऊपर वाला है। तो जो भी हो, लेकिन यहाँ पर था आपका यूरोप।
ये यूरोप वाला एरिया। कहने का मतलब है कि रास्ते कौन से थे, तो रास्ते में ब्लैक कलर से बना रहा हूं। एक रास्ता ये था पहला, दूसरा रास्ता ये था और तीसरा रास्ता ये था। तीन रास्ते थे। ये तीन रास्ते आपको दिख रहे हैं, तो मैं एक एक करके रास्ते लिख देता हूं। पहला रास्ता, पहला रास्ता है फारस की खाड़ी वाला रास्ता, फारस की खाड़ी वाला रास्ता। दूसरा रास्ता है लाल सागर वाला रास्ता, लाल सागर से होते हुए। तीसरा जो रास्ता है वो है मिस्र से यूरोप। तो आप एशिया से पहले मिस्र जाओ, मिस्र से यूरोप घुस सकते हो। फारस की खाड़ी वाला, लाल सागर वाला और मिस्र वाला रास्ता, ये तीन है। तो ये जो पहला वाला दिख रहा है आपको, ये फारस की खाड़ी वाला, ये नंबर एक, ये नंबर दो वाला रास्ता और ये नंबर तीन वाला रास्ता, तीन रास्ते थे। तो फारस की खाड़ी वाले रास्ते में क्या होता था कि आप भारत से जाइए फारस की खाड़ी, फारस की खाड़ी से होते हुए होते हुए आप इराक, इराक से टर्की, टर्की से कुस्तुनतुनिया होते हुए और फिर आप चले जाइए वेनिस, जो शहर है इटली का, इटली के वेनिस के बाद आप स्विट्जरलैंड के जिनेवा तक पहुंच जाते हैं। तो ये एक रास्ता होता है जिससे आप पूरा यूरोप तक सफर कर सकते हैं और यूरोप तक व्यापार कर सकते हैं। दूसरा रास्ता लाल सागर का, आप सीधे चले जाइए ओमान से होते हुए लाल सागर, और लाल सागर से होते हुए अलेक्जेंड्रिया नाम का एक जगह है, वहां से होते हुए यूरोप जा सकते हैं। और तीसरा रास्ता है सीधा आप चले जाइए एशिया से सीधा मिस्र जाइए, मिस्र से क्रॉस करते हुए देखिए ये जो तीनों रास्ते इसमें ये दोनों ये तीनों रास्ते मिक्स वाले रास्ते जिसमें स्थल और जल दोनों मिक्स है। ऐसा नहीं कि पूरा पूरा जल वाला पूरा स्थल वाला। इसीलिए तो इन रास्तों को जब ब्लॉक किया गया तो इधर से वास्को डिगामा ने नया रास्ता ढूंढ लिया, पूरा जल वाला रास्ता ढूंढा था उसने। तो ये जो आखिरी रास्ता दिख रहा है ना आपको, रास्ता नंबर चार, ये समुद्री मार्ग है पूरा पूरा। तो ऐसा कुछ हुआ होगा तो ले दे के सारे के सारे मार्ग जो है इस एरिया से जुड़े हुए हैं। तो आइए समझते हैं इसको, प्रश्न का उत्तर देखते हैं। भारत और यूरोप के मध्य व्यापार की अगर बात करें तो भारत और यूरोप के मध्य व्यापार जल और स्थल मार्ग द्वारा होता था। इन मार्गों की संख्या तीन थी, दोनों मिक्स था, ये जल भी था स्थल भी था। पहला मार्ग फारस की खाड़ी से होता हुआ समुद्री मार्ग था। फारस की खाड़ी से होते हुए जाइए और फिर आप इराक हुए, इराक से कुस्तुनतुनिया और फिर पहुंच जाइए अंदर। इस मार्ग से इराक, इराक से टर्की, टर्की से वेनिस, वेनिस से जिनेवा से व्यापार होता था। तो पूरा इन देशों से होते हुए व्यापार होता था। दूसरा जो मार्ग है जो मैंने बताया आपको, लाल सागर वाला, लाल सागर से अलेक्जेंड्रिया का रास्ता था जहां से समुद्र के द्वारा आप आसानी से वेनिस और जिनेवा जा सकते थे। जबकि तीसरा रास्ता मध्य एशिया से मिस्र और मिस्र से यूरोप के लिए था। तो आप पहले मध्य एशिया से मिस्र जाइए, मिस्र से आप यूरोप चले जाइए, यूरोप से होते यूरोप में व्यापार सीधा हो सकता था। तो ये तीनों तीनों जो रास्ते थे ये प्राचीन रास्ते थे। इन्हीं रास्ते को जब ब्लॉक किया गया ना तभी हुआ वो काम।
व्यापारिक कंपनी से क्या आशय होता है? व्यापारिक कंपनी कौन होती है? जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ले लो, French East India Company, British East India Company, Dutch East India Company, ये व्यापारिक कंपनी थी। इससे मतलब क्या है? व्यापारिक कंपनी एक ऐसी कंपनी होती थी जिसमें कई सारे लोग अपनी पूंजी लगाते थे और मुनाफा होने पर पूंजी को बांट देते थे। ये व्यापार करने के उद्देश्य से जाती थी। इनका मेन उद्देश्य होता था किसी देश से चीज़ों को सस्ते में उठाना और फिर वापस यूरोपियन मार्केट में बांट जो है बेच देना, ये काम होता था। तो व्यापारिक कंपनियों का अर्थ है व्यापार में कई लोगों की हिस्सेदारी। कंपनी मतलब एक व्यक्ति की नहीं होती थी, कई लोगों की हिस्सेदारी होती थी। सभी हिस्सेदार व्यापार में अपनी अपनी पूंजी लगाते थे और लगाई गई पूंजी के अनुपात में व्यापार से जो लाभ होता था उतना मिल जाता था। जैसे मान लो मैंने किसी व्यापारिक कंपनी में 10% पूंजी लगाई, अब 10% पूंजी टोटल उस पूंजी में से 10% लगाई और जो जो कंपनी को फायदा होता है उस फायदे में भी मेरा परसेंटेज कितना होगा, 10% ही होगा। जितना मैंने परसेंटेज में पूंजी लगाई उतने परसेंटेज में मुझे फायदा होगा। सीधी सी बात है, हिसाब बिल्कुल क्लियर कट है ये। तो इससे क्या होगा, इसके अनुपात में व्यापार से होने वाले मुनाफे को वो आपस में बांट लेते थे, ये तरीका था। ये तो आज भी होता है, जिसने जितना पैसा लगाया उसको फायदा भी उतना ही मिलेगा। पुराने यूरोपीय मार्ग कौन थे, कौन से थे और नए व्यापारिक मार्गों की खोज क्यों शुरू हुई? पुराने व्यापारिक मार्ग कौन से थे? अभी हमने देखा पुराने व्यापारिक मार्गों के नाम मैंने बताया आपको। फारस की खाड़ी से होता हुआ, लाल सागर से होता हुआ और मिस्र से होता हुआ, ये तीन मार्ग थे। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा, पुराने व्यापारिक मार्ग, यूरोपियन व्यापारिक मार्ग कौन से थे? चलो ये तो हमने बता दिया अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में, कि दोबारा भी लिख सकते हैं हम लोग कि लाल सागर से होते हुए, फारस की खाड़ी से होते हुए या मिस्र से होते हुए, तीन तो हमने बात कर ली। लेकिन इसके बाद वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नए व्यापारिक मार्गों की खोज क्यों की गई? क्या कारण था कि जब तीन तीन मार्ग थे आपके पास में, लाल सागर, फारस की खाड़ी, मिस्र वाला, तीन मार्ग तो थे, क्या कारण था कि भाई आपको करनी पड़ी? तो दो कारण उसको समझ में आते हैं। दो कारण, एक तो यह था तुर्कों का आक्रमण, तुर्कों का आक्रमण किस पर? कुस्तुनतुनिया पर। कुस्तुनतुनिया टर्की नाम के देश में एक जगह है कुस्तुनतुनिया, वहां पर तुर्कों ने आक्रमण करके कब्जा कर लिया। अब मैक्सिमम जो मार्ग थे, जो जो रास्ते जा रहे थे यूरोप तक, उसमें आपको कुस्तुनतुनिया से निकलना बहुत जरूरी था क्योंकि बीच में आता ही था। सबसे प्रमुख व्यापारिक मार्ग था और सबसे प्रमुख नगर भी हुआ करता था। तो जो भी व्यापार भारत से जाता वो कुस्तुनतुनिया के रास्ते ही जाता। और तुर्कों ने क्या किया, यूरोप का संबंध भारत से पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया था। तो एक तो एक कारण था जिसकी वजह से हमें ये समस्या उत्पन्न लगी थी कि भाई अब जब ये निकलने नहीं दे रहे तो हम लोग कहाँ जाएंगे, कहीं तो जाएंगे, कहीं तो रास्ता ढूंढेंगे। दूसरा है कि इटली को लगने लगा था कि भारत की जो वस्तुएं आ रही हैं वो तो मेरे ही रास्ते से आ रही है, तो क्यों इन दूसरे यूरोपीय देशों को हिस्सेदारी दी जाए।
इन दूसरे किसी भी यूरोपीय देशों को हिस्सेदारी देने की जरूरत नहीं है, हम ही इस पर एकाधिकार रख लेते हैं। तो इटली ने भी कम कहीं ना कहीं दूसरे देशों को यहाँ से निकलने से मनाही की, तो इटली की वजह से और तुर्कों के आक्रमण की वजह से कुस्तुनतुनिया का मार्ग बाधित हो जाता है, जिससे व्यापारियों को नए मार्ग की खोज के लिए मजबूर होना पड़ा। और इसी बीच वास्को डिगामा ने चौदह में भारत के समुद्री मार्ग की खोज की। यह हुआ था। भारत और यूरोप के मध्य व्यापार जल और स्थल दोनों द्वारा होता था। इन मार्गों की संख्या तीन थी। पहला मार्ग फारस की खाड़ी से था, क्योंकि हम लोग पहले वाले उत्तर का आंसर लिख रहे हैं। समुद्री मार्ग था जो, और दूसरा दूसरा मार्ग लाल सागर से था जो अलेक्जेंड्रिया का था, जहां से समुद्र द्वारा वेनिस और जिनेवा जाया जा सकता था। तीसरा मार्ग मध्य एशिया से होते हुए यूरोप का था और ये मिस्र से होते यूरोप जा सकते थे। लेकिन ये तीनों मार्ग क्यों बाधित हो गए? क्योंकि पंद्रहवीं शताब्दी में चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुनतुनिया पर तुर्की ने अपना अधिकार, तुर्कों ने अपना अधिकार कर लिया और तुर्कों ने यूरोप और भारत के मध्य पुराने सभी संचार के माध्यमों को बंद कर दिया। कुस्तुनतुनिया नगर व्यापार मार्ग का प्रमुख मुख्य द्वार था, अतः मुख्य द्वार था, अतः व्यापार के लिए यूरोप के व्यापारियों को कुस्तुनतुनिया नगर पार करना ही पड़ता था। और अगर कुस्तुनतुनिया नगर को किसी और ने कब्जा कर लिया तो बस हमारी मजबूरी थी, हमारी यही मजबूरी थी कि उसको पार करके जाना पड़ा था। अब लेकिन तुर्कों द्वारा मार्ग पर कब्जा होने के कारण यूरोप और भारत के मध्य होने वाले व्यापार को बहुत धक्का लगा। अतः यूरोप वासियों ने यूरोपियों के लिए नए समुद्री मार्ग की खोज करना प्रारंभ कर दिया। ये इसका उत्तर होगा। बहुत सिंपल सा उत्तर है, आपके नोट्स में लिखा हुआ है, आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आंसर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची बनाइए निम्नलिखित प्रश्नों की। प्रथम क्वेश्चन है, भारत से व्यापार करने वाले देशों के नाम बताइए। भारत से व्यापार करने वाले देश कौन कौन से हैं? तो भारत से व्यापार करने वाले देश कौन कौन से? इंग्लैंड है, फ्रांस है। वो उस समय जो करते थे, यूरोपियन देश की बात कर रहे हैं, तो उस समय जो व्यापार करते थे वो कौन कौन थे भाई? इटली करता था, इंग्लैंड करता था, टर्की भी करता था, फ्रांस, पुर्तगाली, डच, ये सब नाम लिख दो, आपका उत्तर सही हो जाएगा। भारत से व्यापार करने वाले देशों के नाम पुर्तगाल, Italy, France, Turkey, Holland, England, ये सारे के सारे देश थे जो भारत से व्यापार करते थे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था तो। भारत के उन स्थानों के नाम बताइए जहां विदेशियों ने अपनी व्यापारिक कोठियां बनाई। तो किन किन विदेशियों ने बनाई अपनी व्यापारिक कोठियां? डच कंपनी भारत आई, उसने बनाई। पुर्तगाली कंपनी भारत आई, उसने बनाई। तीसरी ब्रिटिश कंपनी इंडिया में आई, उसने बनाई। चौथी फ्रेंच कंपनी इंडिया में आई, उनने बनाई, फ्रेंच ने बनाई। डच की बात करें तो डच लोगों ने कोचीन में अपनी अपनी जो है फैक्ट्री बनाई थी, कोचीन में बनाई थी, नागपट्टम पट्टम, चिनसुरा, इन जगह पे बनाई। पुर्तगाली की बात करें तो पुर्तगालियों का जो ज़्यादा जगह थी वो गोवा और दमन दीव में थी, दमन में उन्होंने बनाया। ब्रिटिश ने तो हद ही कर दी, बहुत ज़्यादा जगह पर थी। सूरत की बात करो या अहमदाबाद की बात करो, सूरत, बॉम्बे, पटना, आगरा, कासिम बाजार, बहुत सारी जगह थी। कितनी जगह लिख सकते हैं। फ्रेंच की बात करें, फ्रेंच, फ्रेंच लोगों ने, फ्रांसीसी लोगों ने पुडुचेरी, पौंडीचेरी जिसको बोलते हैं हम लोग, पौंडीचेरी, पौंडीचेरी, मछलीपट्टनम, ये ये सब नाम लिख दोगे आपका उत्तर वही तो पूछ रहा है। विदेशी कंपनियों ने कहाँ कहाँ व्यापारिक कोठियां बनाई, ये इसका उत्तर रहा। ये मैंने लिख दिया है, इसी को यहाँ पर हम लोग एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। वास्को डिगामा के भारत में पहुंचने के बाद एक एक करके हॉलैंड की देश की कंपनी, इंग्लैंड की कंपनी, फ्रांस की कंपनी, व्यापारिक जल व्या, के व्यापारी जल के रास्ते भारत आने लगे और हॉलैंड के निवासियों ने, जो डच कहलाते थे, उन्होंने कालीकट, कोचिन, नागपट्टनम और चिनसुराव में अपने व्यापारिक केंद्र खोले। वहीं अगर फ्रांसीसियों की बात की जाए तो फ्रांसीसियों ने मछलीपट्टनम, पौंडीचेरी, चंद्रनगर, ये चंद्रनगर वेस्ट बंगाल में है, माही जैसे स्थानों पर अपने व्यापारिक केंद्र बनाए। माही जो है ये केरला में है, आज भी है, ये आज भी पुडुचेरी का भाग है। अंग्रेजों ने अपने को केवल समुद्र तट तक ही सीमित नहीं रखा। अंग्रेजों ने सूरत, केम्बे, अहमदाबाद, आगरा, भड़ोच, पटना, कासिम बाजार, यहाँ तक अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित किए। तो आप बोल सकते हैं कि इन इन देशों ने यहाँ यहाँ व्यापारिक केंद्र स्थापित किए। मैंने तो और आपको पुर्तगालियों का भी लिखा है, पुर्तगाली यहाँ पर मेंशन नहीं, आप चाहे तो पुर्तगाली का लिख सकते हैं कि पुर्तगालियों ने गोवा और दमन दीव में अपनी शुरुआती फैक्ट्री बनाए, आखिर तक वो वहीं पर रहे और 1961 में गोवा और दमन दीव को आज़ाद कराया गया था। वे वस्तुएं जिन्हें विदेशी व्यापारी भारत में अपने देश ले जा अपने देश ले जाते थे, कौन सी वस्तुओं को विदेशी व्यक्ति भारत से अपने देश में व्यापार ले जाते थे, तो वो कौन कौन से थे? हमारे कपड़ों की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, सूती रेशमी कपड़े और विभिन्न मसाले। केवल मसाले यहाँ से आते थे, सूती और रेशमी कपड़े जाते थे, इसके अलावा ज़्यादा चीज़ें वो व्यापार नहीं करते थे। लेकिन इन चीज़ों की बहुत कमी थी क्योंकि मसालों का उपयोग वहाँ के लोग मांस को खराब होने से, सड़ने से बचाने के लिए इस्तेमाल करते थे, इसलिए ज़रूरी था उनके लिए मसाले, इसलिए वो मसालों का व्यापार करते थे भारत से। तो भारत दोस्तों, ये बहुत सिंपल सा एक आपका चैप्टर था जिसमें कुछ छोटे छोटे और बड़े बड़े प्रश्नों की बात हमने की। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये पहला चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा और आने वाले सभी चैप्टर को भी हम लोग इसी उम्मीद के साथ और इसी एनर्जी के साथ, इसी तरीके के साथ पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे UP board के जो वीडियो हैं जो हम लोग इतिहास के लिए बना रहे हैं, इससे पहले भूगोल के भी बनाए थे, ये वीडियो अगर आपको हमारे YouTube channel Magnet Brains Hindi में नहीं मिल रहे हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है magnet brains dot com.
जैसे आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करेंगे, आपको यहाँ पर इस साइड में आपको सारी कोर्सेज अवेलेबल रहेंगे। आप यहाँ पर up board देखिएगा, up board लिखा हुआ है, यूपी बिहार बोर्ड, इस पर क्लिक करिएगा, आपको आपकी आठवीं क्लास भी मिल जाएगी और आठवीं क्लास से संबंधित आपके सारे वीडियो भी मिल जाएंगे। दोस्तों, magnet brains कभी भी ये नहीं बोलता कि आप दो या तीन वीडियो देखने के बाद पेमेंट करिए, दो या चार वीडियो दिखाने के बाद हमें बोले कि बाय नाउ का ऑप्शन आपको दे दे कि आप सारे कोर्स खरीदने पड़ेंगे। Magnet Brains हमेशा आपको सारी की सारी चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करती आई है और करती रहेगी। दोस्तों, Magnet Brains की पूरी टीम आपको कौन-कौन से कोर्सेस उपलब्ध कराती है उनकी जरा लिस्ट देख लेते हैं। Magnet Brains आपको देता है सीबीएसई हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम, यानी क्ला-, क्लास किंडरगार्टन से लेकर के कक्षा बारहवीं तक की सारी सेवाएं यहाँ पर दी जाती है, बिल्कुल free of cost. Hindi medium के लिए कक्षा सात से कक्षा बारहवीं उपलब्ध है। वहीं उसके अलावा हम लोग एनटीएससी ओलंपियाड जैसी परीक्षाओं की तैयारी करवाते हैं, सीयूईटी की तैयारी करवाते हैं। इसके अलावा आईआईटी, जेई और नीट जैसी उच्च स्तरीय परीक्षाओं की तैयारी करवाते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं UP board, Bihar board, spoken English, bank और इंश्योरेंस की बात करते हैं। वहीं एसएससी, आरआरबी, यूपीएससी, जेब और केब जैसी अन्य प्र-, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी Magnet Brains के माध्यम से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। Thank you very much.